असलाम अलेकूम आप सब का साना किचन में सुआ गाते हैं आज हम बनाने वाले हैं मिक्स बेल बाल का सालन और उसके साथ हम बनाएंगे बोम मिल का ठेशा आया रेसिपी देखे हमने इसे पानी में बॉयल किया है और गॉम्बिल को हमने इसे बिगो के रखा है इसे हम ग्रेंडर में दरडड़ा पीसेंगे पानी सब्सक्राइब डिप लिया और लशन और मिर्ची को भी कट कर लिया है आया रेसीपी देखे अब नेट दालेगे पाथ चंचे ऑल्याइब घरम हो चुका। अब पेस्ट डालेगे पेस्ट अद्रक लुस्तन लाइट ब्रॉन हो चुका है अब हम इसमें दालेगे जो मसाले हमने तयार किये थे अब हम इसमें मसाले दालेगे अब हम इसे दो मिनिट तक बूनेंगे ताके इसमें से ओनियन की कच्छी बास निकल जाएं इसे हम फास पर रखके बुनेंगे अब इसमें हम नमक डालेगे और साथ साथ में सारे मसाले इसमें एट करेंगे यह धनिया पौडर यह लाल मिर्च पौडर यह हल्दी पौडर और यह गरम मसाला होमे गरम मसाला अब हम इसे अच्छी तरह चलाएगे इसे हम ढाक कर दस से पंदरा मेट तक पकाएंगे आये हम इसके साथ साथ बोमिल का ठेसा भी बनाएगे हमने एक पैन लिया है इसमें हमने तीन चम्मच ऑइल डाला है अब इसमें एक टीस्पून दालेगे जीरा जीरा हमारा हलका सी लाल हो चुका है अब हम इसमें दालेगे लसन इसे हम हलका सी लाइट ब्राउन करेंगे हलका ब्राउन ये हो चुका है अब हम इसमें दालेगे हारी मिर्च हम अच्छे थे ही चलाएगे और इसे हम दो मिनिट तक पकाएगे ताके हरी मिर्च की कच्ची बास निकर जाए और हम इसमें एक तिस्पून नम्मक डालेगे हमने बॉम मिल्क को ग्रेंड किया था हमें इस तरीके साही ही पिसना है ज्यादा बारीक नहीं ज्यादा मोटाने मिडियम अब हम इसको अब हम दालेगे इस अच्छी तरह सी मिक्स करेगे इसे हम ढाकर दस मिनिट तक पकाएगे आए हम अपनी ग्रेवी देखते हैं हमें इतना ही बुनना है ताके इसमें तेल छूटे देखिए आप इसमें तेल छूट चूट चुका है हमारा मसाला तयार है अब हम इसमें बेल डालेगे बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है हम इसमें फ्रेश क्रीम दालेगे डो टी स्पून कि हमने इसमें दो टीस्पून क्रीम एट किया है अब हम इसे पास में तक धक के पकाएगे हैं हमारा सालन बनकर तयार है अब हम इसे डीश में निकालेगे और इसी के साथ साथ हमारा बोमिल का ठेशा भी तयार हो चुका है अब हम इसे एक बॉल में निकालेगे देखिए यह मेरी डीश बंके तयार है आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज आप मुझे कमेंट करें शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें अब हम नेक्स वीडियो में मिलेंगे अल्ला हफीज